नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस पावरफुल Motivation यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि shadi se pahle jaanlo aurat की ये गुप्त बातें, नहीं तो जीवन नर्क बन जाएगा और उम्र भर रोते रहोगे। किस प्रकार से, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, कुशल अर्थशास्त्री आचार्य Chanakya ने प्रेम और विवाह जीवन के लिए नीतियों का वर्णन किया है। इन नीतियों की मदद से आप अपने सही पार्टनर का चयन कर सकते हैं। रिलेशनशिप, प्रेम और विवाह के रिश्तों में तालमेल एक सुखद जीवन के लिए ज्यादा महत्व रखता है। इन रिश्तों के आकर्षण के कारण कई बार लोग गलत फैसले भी ले लेते हैं और इसका खामियाजा जीवन भर भुगतना पड़ता है। विष्णुगुप्त और कौटिल्य के नाम से मशहूर आचार्य Chanakya ने प्रेम और विवाह को लेकर कई महत्वपूर्ण नीतियां बनाई हैं। उन्होंने महिलाओं और पुरुषों के लिए कई सुझाव भी दिए हैं। वो कहते हैं कि इन नीतियों का अनुसरण करने पर जीवन सुखदाई होता है। दोस्तों, Chanakya जी कहते हैं अपने जीवन साथी को चुनते समय पुरुषों को उनकी शारीरिक सुंदरता और आकर्षण के बजाय उनके गुणों को प्रमुखता देनी चाहिए। ऐसा नहीं करने पर वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं हो पाता है। Chanakya कहते हैं कि जीवन साथी को चुनने का पैमाना उसका शारीरिक आकर्षण नहीं होना चाहिए। वो कहते हैं कि पुरुषों को सुंदरता के पीछे नहीं भागना चाहिए, क्योंकि अक्सर पुरुष सुंदर जीवन साथी के चक्कर में उसके गुणों को दरकिनार कर देते हैं। ऐसे में उन्हें जीवन में दुखों का सामना करना पड़ता है। ऐसे में पुरुषों को अपने जीवन साथी की मन की खूबसूरती और गुणों को देखना चाहिए। सुंदरता कुछ दिनों के लिए होती है और समय के साथ खत्म हो जाती है। इसीलिए विवाह के लिए महिलाओं में रूप नहीं, संस्कार को प्रमुखता देनी चाहिए। संस्कार से परिपूर्ण लड़की घर को खुशनुमा बना देती है। यह बात पुरुषों पर भी लागू होती है। सफल वैवाहिक जीवन के लिए पुरुष को मर्यादित होना चाहिए। साथ ही उसे विवाह से पहले अपने पार्टनर में धर्म कर्म की आस्था की जानकारी भी होनी चाहिए, क्योंकि धर्म कर्म में विश्वास करने वाला मर्यादित होता है। कुशल जीवन के लिए स्त्री में धैर्य का होना अनिवार्य है। पुरुषों को shadi se pahle महिलाओं में धैर्य की परख कर लेनी चाहिए। स्त्री धैर्यवान होगी तो कठिन परिस्थितियों में भी वो आपके साथ खड़ी रहेगी। क्रोधी स्त्री पूरे परिवार को तबाह कर देती है। पुरुषों में यह गुण नुकसानदेह होता है। क्रोध को जीवन के लिए दुखद माना गया है। स्त्री को शक्ति का रूप माना गया है। ऐसे में क्रोध उसके लिए घातक हो सकता है। अगर महिला को क्रोध आ जाए तो परिवार बर्बाद हो जाता है। अब दोस्तों आइए जानते हैं आचार्य Chanakya द्वारा बताई गई चार ऐसी बातें जिनके द्वारा आप किसी भी मर्द या औरत को परख सकते हैं। किस प्रकार से, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। अब चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। दोस्तों आचार्य Chanakya ने अपने नीति शास्त्र में कई तरह की नीतियां बनाई हैं जिसका पालन करने पर सफल और सुखी जीवन जिया जा सकता है। अगर हम इनके द्वारा बनाई गई नीतियों को सही तरह से पालन करें तो जीवन में कई परेशानियों से मुक्ति पा सकते हैं। आज हम आपको आचार्य Chanakya के द्वारा बनाई गई एक ऐसी ही नीति के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका पालन करने पर किसी व्यक्ति को सही तरीके से परखा जा सकता है। दोस्तों इस नीति में आचार्य Chanakya ने कहा है कि अगर आपको सोने की परख करनी है तो इसके लिए चार तरीके हैं। सोने को रगड़ कर देखना चाहिए, इसे काटना चाहिए, आग में तपाकर इसकी शुद्धि की जाए या फिर पीट कर देखा जाए। अगर सोने में मिलावट होगी तो इन चार तरीकों की जांच से पता चल जाएगा कि सोने में मिलावट है। ठीक इसी तरह से किसी व्यक्ति को परखने के लिए भी चार बातों का ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों पहली बात है त्याग भावना। उस व्यक्ति पर भरोसा करना चाहिए जो अपने सुखों का त्याग दूसरों को सुख पहुंचाने के लिए करता हो। जो व्यक्ति दूसरों के सुख के लिए अपने सुखों का त्याग करे उस पर भरोसा किया जा सकता है। दूसरी बात है अच्छी मंशा रखने वाले लोग। जो लोग किसी दूसरे के बारे में गलत मंशा नहीं रखते हैं उन पर भरोसा किया जा सकता है। दोस्तों तीसरी बात है गुणों की तुलना। आचार्य Chanakya ने कहा है कि जिन लोगों में क्रोध, आलस्य, स्वार्थ और घमंड जैसे अवगुण होते हैं उन पर भरोसा नहीं करना चाहिए। जो सच का साथ देता हो उस पर ही विश्वास करना चाहिए। दोस्तों चौथी बात है कर्म। जो व्यक्ति झूठ बोलकर पैसा कमाता हो उस पर कभी भी विश्वास नहीं करना चाहिए। ऐसे व्यक्ति का चरित्र सिर्फ ज्यादा से ज्यादा पैसा कमाने पर जोर रखता है, इसके लिए वह असत्य का साथ देता रहता है। अच्छे कर्म कर पैसा कमाने वालों पर विश्वास रखना चाहिए। तो दोस्तों ये थे आचार्य Chanakya जी के कुछ बेहद अनमोल वचन जो हमने आपके साथ शेयर किए। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूं आपसे किसी ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।